प्रियाग राज में महाकुम्ब जैसा ही नजारा अब देव भूमी उत्राखंट से शुरू होने वाली कावण यात्रा में भी दिखाए देगा सियासत और अध्यात्म को एक साथ लेकर चलने वाले देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश के मुख्मंत्री योगी आधितनाथ इस बार कावण यात्रा की तस्वीर बदलने जा रहे हैं 17 जुलाई से शुरू होने जा रही कावण यात्रा को लेकर सियम योगी ने प्रदेश के अधिकारियों को अभी से तैयारी शुरू करने का अधेश दिया है महा शिवरात्री में कावण यात्रा को लेकर सियम योगी आधितनाथ ने समिक्षा बैठक के दौराण जरूरी दिशा निर्देश जारी करते हुए ये कहा कि कावण यात्रा के दौराण डीजे पतिबंदित नहीं रहेगा हाला कि दीजे पर केवल भजन ही बजाये जा सकेगा इसके साथ ही कावणियों पर पिछली बार की तरह हेलिकॉप्टर से पुष वर्षा की जाएगी कावण यात्रा को लेकर आज लखनों में सीम योगी अधितनात ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये सभी जिलों और मंडल के पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों को साथ समिक्षा बैठक की साथ ही निर्देश भी दिये योगी ने कहा है कि कुम्ब महुलसवक की तरज पर ही कावण यात्रा की तैयारी होगी कावण यात्रा में टीजे पर सिर्फ भजन बजाने की इजाज़त होगी मतलब फिल्मी गाने नहीं बजेंगे कावड यात्रा के दौरान सुरक्षा की निगरानी हेलीकॉप्टर से होगी साथ ही कावडियों के उपर हेलीकॉप्टर से पुष बर्सा का भी बंदुबस्त किया जाएगा सभी जुलों के डियम समय पर शिवालेओं की वभस्ता दुरुस्त कराएं वहीं यात्रा के दौरान स्वक्सता का भी पूरा खेल रखा जाएगा इसके साथ ही प्लास्टिक के इस्तिमाल पर भी बेन लगाया गया है इसके साथ ही योगी ने अधिकारियों से कहा है कि कावड यात्रा मार्ग पस जेज़े कावड यात्री ठेरते हैं वहाँ शराब के ठेके और अवैद बूचल खाने नहीं चलने चाहिए आपको बता दे साल कावड यात्रा 17 जुलाई से शुरू होकर 12 अगस तक चलेगी कावड यात्रा के दौरान 4 धाम रूट को डायवट किया जाएगा सीम योगी ने अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कि कुछ लोग माहौल बिगाडने की लगातार साजिश रच रहे हैं लेकिन वो अपनी मंशा में काम्याब नहीं हो पाएंगे विरो रिपोर्ट, जी मीडिया